रामपुर नामक एक गाउँ में दो बूरी अम्मा रहा करती थी, चुन्नी और टुन्टुन, दोनों की जहोपड़ी एक दूसरे के सामने ही थी एक तरफ चुन्नी अम्मा जितनी सुन्दर और लंबी थी, दूसरी तरफ टुन्टुन मौसी उतनी ही काली और लंबाई में छोटी थी एक दिन टुन्टुन मौसी अपनी जोपड़ी में बैठी, खीर बना रही होती है कि तभी वहाँ पर टुन्टुन मौसी का पड़ोसी मटका जिसकी उम्र लगभग 40 के उपर होती है जो देखने में काफी मोटा और पीटु होता है टुन्टुन मौसी को आवाज देते हुए जोपड़ी में आता है अरे ओ टुन्टुन मौसी, कहा हो? अच्छा तो तुम यहाँ बैठी हो अरे वावा, खुश्बू तो बड़ी अच्छी आ रही है आज क्या बना रही हो मौसी? तनिक दिखाओ तो अरे वावा, यह क्या? तुम तो खीर बना रही हो खीर की खुश्बू तो बागई मज़ेदार आ रही है अरे वावा, नेरे मुँमे तो अभी से पानी आ गया अरे वावा, अरे क्या तुम थोड़ी खीर मुझे भी दोगी मौसी? अरे ओ मटका, यह खीर तो मैंने अपने लिए बनाई है हाँ मैं नहीं देने वाली तुझे बिल्कुल भी अपनी खीर चल, जाए हाँ से, जब देखो मू उठा कर आ जाता है चल, जाए हाँ से अरे अरे, यह खूसट बुढ़िया भी न, लगता है यह मुझे ऐसे नहीं खाने देगी इतनी स्वादिश्ट खीर, इसे तो मजा चखाना ही होगा अच्छा अच्छा ठीक है, जाता हूँ मौसी, गुस्सा क्यों करती हो, नहीं चाहिए तुम्हारी खीर जब देखो तब अपना खूसट पन दिखाती रहती हो, जाता हूँ जिसके बाद मटका वहाँ से चला जाता है उसके थोड़ी देर बाद ही, एक भिखारी, जिसका नाम पीटर होता है, टुन्टुन मौसी की जोपड़ी में आता है अरे कोई है क्या, क्या कुछ खाने को मिलेगा, अरे कुछ दे दो खाने को, मुझे भोजन चाहिए, I am hungry अम्मा तभी टुन्टुन मौसी अपनी जोपड़ी से बाहर निकल कर आती है अरे तुम कौन हो, जाओ जाओ यहाँ से, मेरे यहाँ कुछ नहीं है, जाओ तभी पीटर को टुन्टुन मौसी की खीर की खुशबू आती है मैसेल्फ, पीटर माई, मुझे तुमारी जोपड़ी से बहुत ही टेस्टी टेस्टी खीर बनने की खुशबू आ रही है अगर थोड़ी सी खीर मुझे मिल जाती, तो अच्छा होता मुझे भोजन की very much आवसकता है, क्या मुझे थोड़ी सी खीर मिलेगी अरे ओ भेखारी, खीर तो मैंने अपने लिए बनाई है मैं अपनी स्वादिष्ट खीर किसी को भी नहीं दूंगी हाँ चल जाए यहां से, वरना अच्छा नहीं होगा बताई देती हूँ ऐसी मरम मत करूंगी तेरी, कि फिर कभी इस गाउं में भीख मांगता नजर नहीं आएगा अभी मेरी बूरी हड़ीों में बहुत ताकत है अरे, नो नो माई, मुझे आप से मार नहीं खानी है, हाँ मैं अभी जाता हूँ, लगता है, ये माई तो बहुत ही ज़्यादा बैड है हाँ, हाँ, ये मुझे खीर नहीं देगी, अब यहां से चलना ही ठीक होगा और वो बहुत दुखी मन के साथ, वहां से चुपचाप चला जाता है अरे, वावा, ये इतनी अच्छी खुश्पू कहां से आ रही है, जरा देखूं तो सही अरे, वावा, बड़ी ही मज़ेदार खुश्पू है अरे, अरे, ये खुश्पू तो इस खडू स्टूंटूं की जोबड़ी से आ रही है आखिर आज क्या बना रही है ये, चल, चल के देखूं तो सही अरे, अरे, ये भूरी पिल्ली टूंटूं तो आज खीर बना रही है अरे, वाव, बड़ी, वाव, अगर सरासी खीर मुझे मिल जाती, तो मेरी भी भूख शान्त हो जाती चलो, आज तो इससे थोड़ी मांग ही लेती हूँ इस टूंटूं की खीर, अहाँ अरे, ओ, टूंटूं बेहन, आज तो तुम्हारी बनाई खीर की बड़ी मसितार महक दूर दूर तका रही है अरे, वाव, लगता है आज तो खूब मेवे डाल कर बनाई है खीर अरे, टूंटूं बेहन, क्या आज तो मुझे थोड़ी सी खीर देगी तोहट जोरों की भूख लगी है, हाँ देना मुझे भी थोड़ी सी खीर देना ऐसा सुनते ही टूंटूं अम्मा गुस्से में आ गई क्या कहा तुने, तुझे खीर चाहिए तुने ऐसा सोचा भी कैसे कि मैं तुझे अपनी बनाई खीर दूंगी है, ये खीर मैंने अपने लिए बनाई है समझी, इस सारी खीर को मैं ही खाऊंगी किसी को नहीं दूंगी, चल जाए यहां से आई बड़ी मेरी खीर खाने वाली, चल जाए यहां से जिसके बाद चुनमी वहां से चली जाती है वाह वाह, खीर तो बन कर तैयार हो गई है अरे भाई, इसकी खुश्प तो बड़ी मज़ेदार आ रही है वाह वाह, आज तो मज़ा ही आ जाएगा लेकिन अभी इसे ठन्दा होने के लिए रख देती हूँ अगर गरम गरम खाऊंगी तो कहीं मुँ में चाले ना पड़ जाए वैसे भी, अब तो बहुत बुढ़ी हो चुकी हूँ अब कहां मुझसे गरम खीर खाई जाएगी भला इसे तो मैं बात में आराम से ठन्दा होने पर ही खाऊंगी अपनी वनाई स्वादिष्ट खीर तभी टुन्टुन मौसी भी अपनी खीर की हांडी अपनी जोपड़ी में एक उची दीवार पर टांग देती हैं और खराटे लेकर सो जाती है उधर सुबा होती है टुन्टुन मौसी देखती हैं कि उसकी खीर की हांडी नजर नहीं आ रही है जिसकी वज़ा से वो बहुत गुस्सा हो जाती है अरे अरे कौन चोरी करके ले गया मेरी खीर की हांडी हाई हाई मैं तो अभी खीर चक भी नहीं पाई थी पिर कौन आया मेरी छोपड़ी में कौन लेके गया मेरी खीर ओओ अच्छा लगता है मेरी खीर की हानी ज़रूर उस चुन्नी नास पीटी ने चुराई होगी मैंने उसे खीर नहीं दी थी तो मेरी खीर की हांडी ही चुरा ली नहीं नहीं ये चुन्नी तुने ठीक नहीं किया अग तुझे मज़ा चखाऊंगी मैं गाउं के मुख्या शरीफ चंद से तेरे शिकायत करूंगी हाँ अब इसके बाद तुझे कड़ी सजा वही देंगे अगली सुबा तुन्टुन मौसी मुख्या शरीफ चंद के पास गई जो देखने में काफी हट्टा कड़ा और पान खाने का बेहट चौकीन होता है गाउं की लोगों की जो भी समस्या होती थी उसका निवारन मुख्या शरीफ चंद के पास ही होता था तुन्टुन अम्मा मुख्या शरीफ चंद से रोते हुए बोली अरे अरे मुख्या जी मेरी मदद कीजिए मेरे घर में चोरी हो गई मुख्या जी मेरी मदद कीजिए और वो जोर जोर से रोने लगती है अरे-अरे क्या हुआ टुंटन मौसी क्यों इतने ही दुखी हो है आकर क्या चोरी हो गया क्या कोई किंटी सामान था तुमारा बताओ बताओ मैं उस चोर को पकड़ कर तगरी सजा दूँगा हाँ चूना लगा के क्या बताओ मुख्या जी मैंने कल अपने बड़े चाव से खीर बनाई थी सोचा था आराम से ठंडी होने पर मज़े लेकर खाऊंगी लेकिन मेरे खाने से पहले ये उस खीर को अरे अरे मौसित चुप हो जाओ आखिर क्या हुआ तुमारी खीर को अच्छा अच्छा तानिक रोग जाओ अरे हो चंदू बेरे पान का पिटारा अब तक नहीं लेकर आया अरे जल्दी आ कितनी देर पहले बोला था तुझे कहां रह गया चंदू अरे अरे जी मालिक आपने मुझे बुलाया मालिक क्या हुआ आपको कुछ चाहिए मालिक अरे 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 कैसा भलकड है रे तू चंदू है कितने समय पहले बोला था कि मेरा पान का पिटारा लेकर आ लेकिन तू है कि फिर से भूल गया अखिर क्या करूँ मैं तेरी इस भूलने की बिमारी का चंदू अरे अरे मालिक माफ कर दीजिए वो क्या है ना मालिक आप तो जानते हैं ना थोड़ा भूल जाने की बिमारी है मुझे रुकिये मैं अभी लेकर आता हूँ आपके लिए पान का पिटारा हाँ अभी आया लेकिन मालिक ये बुढिया कौन है और यहां क्या कर रही है क्या बोला रे तू इस तुन्टुन मौसी को पूरा गाहू जानता है लगता है तू फिर से भूल गया अरे कब जाये की रे तेरी भूलने वाली बिमारी अरे हाँ हाँ याद आया अच मैं अब मुख्या जी के लिए उनके पान का पिटारा लेकर आता हो है जिसके बाद तुन्टुन मौसी मुख्या को सारी बात बताती है क्या कहा तुम्हारी बनाई खीर चोरी हो गई ये तुम क्या बोल रही हो टुन्टुन मौसी आखिर तुम्हारी बनाई खीर कौन चुरा सकता है मुख्या जी मुझे तो लगता है मेरी खीर उस चुन्नी ने चुराई है आई थी मेरी छोपड़ी में खीर मांगने बड़ी बड़ी लान टपक रही थी उसकी जरूर उसने मेरी खीर की हांडी चुराई होगी हाँ अच्छा तो ठीक है टुन्टुन मौसी चुन्नी अम्मा से जरूर पूछा जाएगा कि उसने तुम्हारी खीर की हांडी चुराई है या नहीं अगर खीर चुन्नी अम्मा ने चुराई होगी तो उन्हें अवश्य ही गाउं से बाहर निकाले की सजा दी जाएगी इसके बाद टुन्टुन मौसी वहां से मुस्कुराती हुई चली जाती है अरे अरे ये चंदू अभी तक मेरा पान का पिटारा नहीं लाया लगता है फिर से भूल गया होगा अरे क्या करूं मैं इस भूलकड चंदू का अगली सुबह मुख्या की पंचायत लगती है जिसमें चुन्टुन और टुन्टुन दोनों मौजूद होती है क्या ये सच है चुन्टुन अम्मा कि तुमने ही टुन्टुन मौसी की खीर की हांडी चोरी की है बताओ हमें चुना लगा के चुन्टुन अम्मा जोर जोर से रोने लगती है नहीं नहीं मुख्या जी ये जूट है मैंने इस तुन्टुन की खीर की हांडी नहीं चुराई ये तुन्टुन नजाने असा क्यों बोल रही है मैंने इस तुन्टुन की खीर मांगी थी क्योंकि मुझे बहुत जोरों की भूख लगी थी लेकिन मैंने इसके खीर के हांडी नहीं चुराई यह जूट है और चुन्नी अम्मा जोर-जोर से रोने लगती है अच्छा अच्छा तो ठीक है अब हम इसका पता लगाएंगे कि तुमने तुन्टुन अम्मा की वो खीर के हांडी चुराई है या नहीं उसके बाद ही चुन्नी अम्मा को सजा सुनाई जाएगी चूना लगा के ठीक है मुख्या जी अब सबको आपके ही फैसले का इंतजार होगा हाँ जिसके बाद सब ये लोग अपने अपने घर चले जाते हैं अगली सुबह मुख्या का नौकर चंदू थोड़ा दूध और चावल लेकर टुन्टुन मौसी की जोपड़ी में जाता है ये लीजिये टुन्टुन मौसी आज मालिक ने आपके लिए चावल और दूध भेजा है तुम इनसे फिर से खीर बनाओ और मज़े से खाना है वो क्या है ना दिल बहुत बड़ा है किसी का दुख नहीं देख सकते हैं ये हाँ लीजिये लीजिये टुन्टुन मौसी अरे वाह वाह ये तो कितना अच्छा किया मुख्या जी ने वाकई मैं तो खीर खाने के लिए तरस ही गई थी लेकिन आज बड़े अच्छे से खीर बनाओंगी हाँ और मसे से खाओंगी अच्छा अच्छा ठीक है टुन्टुन मौसी अब मैं चलता हूँ और टुन्टुन अम्मा खीर बनाने लगती है अरे वाह वाह खुश्बू तो बड़े अच्छी आ रही है वाह वाह आज तो जी भर कर खीर खाओंगी तभी टुन्टुन मौसी की जोपड़ी के खिड़की से कोई आदमी जो काला कमबल ओड़े होता है लिकन उसका चेहरा नहीं देख रहा होता है टुन्टुन मौसी को खीर बनाते हुए देख रहा होता है अचानक से टुन्टुन मौसी को किसी बिल्ली के चिलाने की आवाज सुनाई देती है अरे अरे ये मुई बिल्ली क्यों चिला रही है चल कर देखूं तो सही जैसे ही टुन्टुन मौसी अपनी जोपडी के बाहर जाती है तभी वो काला कंबल ओड़े हुआ आदमी टुन्टुन मौसी की जोपड़ी में आता है और खीर की हांटी उठा कर जाने लगता है जैसे ही वो जोपड़ी से बाहर जाने लगता है वहाँ पर मुखिया और उसका नौकर चंदू आ जाते है तभी चंदू उस खीर चोर को पकड़ लेता है अरे अरे मालिक देखो देखो मैंने इस खीर चोर को पकड़ लिया मालिक देखिये देखिये मालिक खीर चोर पकड़ा गया मालिक अब तु हमारे हाथों से नहीं बचपाएगा हाँ, तुझे तो अब फीर चोरी के सजा मिलकर ही रहेगी हाँ तभी वहाँ चुन्नी अम्मा, टुन्टुन मौसी और गाउं के सभी लोग आ जाते हैं चंतु उस चोर के मुँपर से कंबल हटा देता है कंबल हटते ही सब लोग बड़े हरान हो जाती है ये चोर कोई और नहीं, बलकि वही भिखारी था जो टुन्टुन मौसी के द्वार पर भूजन मांगने आया था अरे अरे मुझे माफ कर दीजिए हाँ ये सच है कि मैं ही खीर चोर हूँ मैंने ही इस जोपड़ी से खीर की हांडी चुराई थी और आज भी जब इस बैड माई को खीर बनाते देखा तो यहां फिर से खीर की हांडी चुराने आ गया लेकिन ये सब मैंने अपने लिए नहीं बलकि अपनी बूड़ी मा के लिए किया कई दिनों से भीख न मिलने के कारण मेरी मा को कुछ भी खाने को नहीं मिल पा रहा था मेरी मा की हालत खराब होती जा रही थी अगर मैं खीर की हांडी ना चुराता तो मेरी मा भूख ही मर जाती अरे अरे क्यों अरे भीखारी क्या तुझे मेरी ही खीर की हांडी मिली थी चोरी करने के लिए बता तो जरा अरे कितने मन से बनाई थी खीर और एक निवाला तक नहीं खाया और आज फिर से आ गया आज तो तू मेरे हाथों से नहीं बचे गहा आज तो अच्छा मज़ा चेखाऊंगी तुझे नो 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 मदर I am really sorry माफ कर दो मैं तुम्हारे द्वार पर भीक मागने आया और मुझे मज़े खीर बनने की खुश्पू आई मैंने तुमसे थोड़ी सी खीर मागी तो तुमने मुझे बिना खीर दिये अपने द्वार से भगा दिया लेकिन मुझे अपनी ओल्ड मदर के लिए भोजन की बहुत आवशक्ता थी जिसके बाद मैं वापस आया और देखा तो तुम बड़े आराम से सो रही हो तभी मैंने तुम्हारी जोपड़ी से वो खीर की हांडी अपनी बूढ़ी मा के लिए चुरा ली I am really sorry माई मुझे माफ कर दो देखा देखा मुखिया जी मैंने आप से कहा था मैंने बोला था बोला था मैंने इस टिंटिं की खीर नहीं चुराई देखो देखो पकड़ा गया ना असली चुर अब पता चल गया ना किसने खीर चुराई यही भिखारी ही असली चुर है हाँ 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 चुन्ली अम्मा अब पता चल गया है तुम निर्दोश हो यह भिखारी ही खीर चुर है लेकिन इसकी बातों से लग रहा है कि यह सच बोल रहा है शायद इसने खीर की चोरी अपनी बुड़ी मा के लिए ही की हो इसका पता तो लगा नहीं होगा क्यों न मुक्या जी हम इस भिकारी के साथ इसकी बुड़ी मा के पास चले तभी हमें पता चल पाएगा कि ये भिकारी सच बोल रहा है कि नहीan हाँ हाँ यही सही रहेगा अरे ओ भिकारी चल ले चल हमें अपनी बुड़ी मा के पास फिर सब पता चल जाएगा चूना लगा के येस येस तो फिर चलिए मेरे साथ आप सभी लोगों को यकीन हो जाएगा कि मैं सज बोल लाओ चलिए चलिए आरे आ गया बेटा तू कब से तेरी रहा देख रही थी बहुत जोरों की भूख लगी है बेटा अब तेरी इस बुड़ी मा से ज्यादा तेर भूखा नहीं रहा जाता क्या आज भी वैसी ही मज़ेदार और स्वादिष्ट खीर लेकर आया है उस खीर को खाकर तो मेरी आत्मा को बड़ी शांती मिली थी बोल लाया है क्या वही स्वादिष्ट खीर बेटा लेकिन तेरे साथ ये लोग कौन है बेटा बिखारी की मा की ऐसी बाते सुनकर सभी लोगों को यकीन हो गया कि बिखारी सच बोल रहा था अरे अरे पीटर तुम तो वाकई सच बोल रहे थे भीया तुमने टुन्टुन मौसी की खीर अपनी बूर्षी मा के लिए ही चुराई थी तुमने जो भी किया वो अपनी बूर्षी मा के लिए किया वाकई तुम्हें एक बहुत अच्छे बेटे हो इसलिए अब तुम्हें टुन्टुन मौसी की खीर की हांडी चुराने की सजा नहीं दी जाएगी अच्छा अच्छा तो अब मुझे सब समझा गया बेटा तुने मेरे लिए ही उस मज़ेदार और स्वादिश्ट खीर की हांडी चुराई थी तु इतना प्रेम करता है मेरी भूग तुक से देखी नहीं गई इसलिए ही तु वो खीर की हांडी चुरा कर मेरे लिए लाया था वाह मेरे लाव तेरे जैसा बेटा पागर में तो धन्य हो गई तभी चंदू जोर जोर से रोने लगता है अरे अरे चंदू क्या हुआ तुझे क्यों रो रहा है मालिक इस भिकारी का अपनी मा के लिए इतना प्यार देखकर मुझे भी अपनी स्वर्गवासी मा की याद आ गई मा कितनी तारी होती है न मालिक हाँ हाँ सच में अब तो मुझे भी अपनी मा की याद आ गई हाँ मैंने भी इस बिकारी को माफ कर दिया इसने अपनी मा के लिए मेरी हानी चुराई थी और ऐसा कहकर टुन-टुन मौसी रोने लगती है और चुन्नी बेहन तु भी मुझे माफ कर दे मैंने सोचा तु ने ही मेरी खीर की हानी चुराई है और तुम पर मैंने जूठा यल्जाम लगा दिया माफ कर दो चुन्नी बेहन अरे-अरे कोई नहीं टुन-टुन बेहन मैंने तुम्हें माफ कर दिया हाँ लेकिन अब पदले में तुम्हें अपने हाथ की स्वादिष्ट खीर खिलानी होगी हाँ हाँ क्यों नहीं मैं आज तो सभी को अपने हाथ की खीर खिलाऊंगी जिसके बाद टुन-टुन मौसी अपनी बनाई खीर सब को परोजती है जिसके बाद सभी बड़े चाव से खीर खाते है अरे वाँ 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 टुन टुन मुसी मज़ा ही आ गया वाँ बड़ी ही मज़ेदार खीर है हाँ भाई वाँ मज़ा ही आ गया हाँ अरे हाँ एकदम सही बोल रहे हो मटका वाँ कहीर तो बड़ी मज़ेदार है हाँ लेकिन ये खीर आई कहां से मालिक, क्या ये खीर आपने बनाई है आप इतनी स्वाधिष्ट खीर भी बना सकते हैं मैं तो कहता हूँ आप रोज ही ये मज़िदार और स्वाधिष्थ खीर बनाया कीजिए मजा ही आगया ये खीर खाके मुख्या की ये बात सुनकर बाकी सभी लोग भी सोर सोर से हसने लगते हैं